दोस्तों, कड़ी गर्मियों के बाद जब मीठी मीठी गुनगुनी धूप वाली सर्दियों का एहसास होने लगता है, तब हमारा बगिया फूलों से भर जाता है। लेकिन कई बार इन फूलों की बगिया को भरते हुए, खूबसूरत बनाते हुए हमें कई पैसे यानी रुपये कई सारे खर्च हो जाते हैं। तो कुछ रुपयों को खर्च करके बाद हम लोग उसी खर्च किए हुए रुपयों से अपना इंटरेस्ट बढ़ा लें, यानी कि जो पौधे हमने ख़रीद लिए हैं या ख़रीद कर लाएंगे उनसे ढेरों कटिंग लगा ले। तो आज की वीडियो में बने रहिएगा, मैं आप सभी को 15 प्लस January में ऐसे पौधों की कटिंग लगाना बताऊंगी, उनकी कुछ रिजल्ट भी दिखाऊंगी जो आसानी से कटिंग से लग जाते हैं। तो सबसे पहले उन कटिंग्स को लगाने के लिए सॉइल मीडियम देख लीजिए दोस्तों। तो ये दो ढेर जो आप लोग देख रहे हैं, रिवर सैंड और गार्डन सॉइल का, ये इक्वल रेशियो में रखना है, यानी कि एक कप मिट्टी एक कप बालू लेना और आधे से भी कम कप हम लोगों को कंपोस्ट लेनी है। तो इस तरह से ये तीनों मिक्सचर को हमें मिक्स कर कर इन्हीं मिक्सचर में हम लोगों को कटिंग लगानी है, क्योंकि सर्दियों के जो पौधे होते हैं उनकी कटिंग में हल्की सी कंपोस्ट दे देंगे तो वो तेज़ी से ग्रोथ करते हैं। सबसे पहले नंबर पर जिसकी कटिंग हमने लगानी है वो है डहलिया का पौधा। ये काफ़ी खूबसूरत पौधा होता है, बीजों से, बल्ब से और कटिंग से, तीनों तरीके से इसे हम लोग लगा सकते हैं। इसके बिना तो हमारा विंटर गार्डन अधूरा है। तो चलिए इसकी कटिंग को हम लोग लगाते हैं। ये काफ़ी खूबसूरत पौधा होता है, बड़े बड़े साइज़ में इसके फूल खिलते हैं। तो जो मिट्टी हमने डिस्पोजेबल में भरी है उनमें हल्की पहले हमें पानी दे देनी है और, और अपने गार्डन से कटिंग हम लोगों को ले लेना है, या कहीं से भी हमें एक कटिंग मिले तो केवल एक नोड ही कटिंग रहने से भी इसमें बहुत ही आसानी से जल्दी से कम से कम 15 से 20 दिनों में इसमें रूटिंग हो जाती है। तो अभी आप कटिंग लगाएंगे तो आपको 20 दिनों के बाद ये पौधे आपको रेडी मिलेंगे और ढेर सारे फ्री में आपके पौधे से ही कई सारे पौधे रेडी हो जाएंगे। तो देखिए ये 15 दिनों के बाद इसमें कितनी सुंदर से रूटिंग बनी है, आप लोगों को निकाल कर दिखाती हूँ। डिस्पोजेबल के बाहर से ही इसकी जड़ें दिख रही थी। तो ये देखिए, और इसे अब मैं लगा दूँगी तो काफ़ी अच्छे से इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये बेहद ही खूबसूरत मैरीगोल्ड, और ये भी बहुत ही सुंदर फूल होता है। इसके फूलों में से हम लोग पूजा भी करते हैं और भीनी भीनी खुशबू भी आती है। और मैरीगोल्ड को एक बार आप लगाएंगे तो ढेरों पौधे उसकी कटिंग से आप मुफ्त में हज़ारों पौधे रेडी कर सकते हैं। तो इसमें भी आप एक नोड की आप लेंगे कटिंग, क्योंकि कटिंग में नोड होना काफ़ी ज़रूरी होता है। जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं वो ही हमारा नोड कहलाता है। बस डिस्पोजेबल में एक से दो नोड मिट्टी के नीचे धंसा दीजिए तो इसमें तो तीन दिनों में ही रूटिंग हो जाती है, पंद्रह दिन का भी आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। देखिए लगभग हफ्ते भर के पहले मैंने इसकी एक कटिंग लगाई थी डिस्पोजेबल में। तो देखिए आप इसकी जड़ें कितनी ज़्यादा भर गई हैं और मुझे रिपोर्ट करने का भी टाइम नहीं मिला। तो आप लोग देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा जड़ें इनमें बन गई हैं दोस्तों। देखिए तो जब हम लोग लो बजट Gardening की बात करते हैं तो हमें कटिंग से ढेरों पौधे रेडी ज़रूर करने चाहिए, जिससे एक से अनेक पौधा बनता है। नेक्स्ट एक खूबसूरत फूलों वाला पौधा आप देख रहे हैं, इसकी पत्तियाँ भी काफ़ी खूबसूरत होती है, इसे नेस्टेशियम का पौधा कहते हैं। ये एडिबल भी होता है, साथ ही पत्तियाँ फूल दोनों खूबसूरत होते हैं, अलग अलग कलर्स में ये अवेलेबल होता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से लगता है। आज जो पौधे मैं बता रही हूँ उनकी कटिंग हंड्रेड परसेंट लगेगी। अगर कोई एक परसेंट नहीं लगता है तो उनमें हमारी ही कुछ गलतियाँ रहती हैं जिसके कारण कटिंग्स नहीं लगते हैं। कटिंग लगने के लिए सबसे ज़रूरी बात ये नोड एरिया ही होती है, जहाँ से पत्तियाँ निकलती है वही नोड एरिया होती है। बार बार मैं कहती हूँ कि एक से दो नोड मिट्टी के नीचे जानी चाहिए, तभी वो कटिंग हमारा लगता है। देखिए इस तरह से कटिंग लग गई। अब बीस दिनों के बाद या पंद्रह दिन में तो रूटिंग हो जाती है, लेकिन हमें हड़बड़ाना नहीं है। बीस दिनों से पच्चीस दिनों का इंतज़ार करने से वो अच्छे से जड़ें बढ़ती हैं और रिपॉट करने के बाद मरती नहीं। कई बार कटिंग लग तो जाती है लेकिन रिपॉट करने के बाद मर जाता है, क्योंकि हम लोग हड़बड़ाहट में उस कटिंग को आनन फानन में निकाल देते हैं। बार बार हमें हड़बड़ाना नहीं है, चेक नहीं करना। नेक्स्ट ये कोलियस का आप खूबसूरत सब पौधा देख रहे हैं। कोलियस अगर फूल नहीं है हमारे गार्डन में तो ये फूलों की कमी को पूरा करता है। कोलियस का पौधा किसी फूल से कम नहीं है। ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स और शेड्स में अवेलेबल होता है। बहुत ही सुंदर सुंदर वैरायटीज़ होती है। इसकी कटिंग भी तीन दिनों में जड़ें आ जाती हैं, लेकिन हफ्ते भर अगर हम लोग रुक कर उसकी कटिंग को देखते हैं तो उनमें काफ़ी ज़्यादा जड़ें बन जाती हैं। तो इस तरह से जो भी वैरायटीज़ आपके पास हो या किसी गार्डन से, किसी फ्रेंड के यहाँ से आपको इस तरह की कटिंग मिले तो उसे ज़रूर आप एक इस जिस तरह की सॉइल मैंने बताई है इस सीज़न में वैसी सॉइल में आप लगाएंगे तो आपकी कटिंग तीन दिनों में जड़ें तो बनेंगी, लेकिन हफ्ते भर में इसमें बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगी। तो ये देखिए तकरीबन दस दिन पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, तो आप देख सकते हैं कि कितने शानदार रूटिंग हुई है। विंटर के समय कोलियस का जो रंग होता है उसकी फोलिएज का काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और ब्राइट होता है। जड़ें बहुत ही अच्छी बनी है। दस दिनों में इसकी जड़ देखिए पूरे डिस्पोजेबल को कवर कर लिया। इस तरह से मैं कोलियस की कई सारे कटिंग लगाते रहती हूँ, कई पॉट्स रेडी करते रहती हूँ। बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। कोलियस की कटिंग तो कोई बच्चा भी लगा लेगा दोस्तों। नेक्स्ट बेहद ही खूबसूरत फूलों वाला पौधा बरबीना। ऐसा लगता है कि कई सारे तारे हमारे गार्डन में टिमटिमा रहे हो। बरबीना बेहद ही खूबसूरत गुच्छों में भरकर खिलने वाला फूल होता। कटिंग से तो इतने ईजिली ये लग जाते हैं कि इसके क्या ही कहने। और हफ्ते भर में से पंद्रह दिन में इसकी कटिंग में से रूटिंग निकल कर आने लगती है और इसकी शानदार रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो क्यों ना एक पौधे से अनेक पौधा बनाया जाए। इसकी कटिंग में तो एक नोट भी होने से, एक छोटे से कटिंग आप लेंगे तो उसमें बहुत ही शानदार आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा।
तो लगभग पंद्रह दिन पहले कटिंग लगाने का मैं आप लोगों को रिज़ल्ट दिखाती हूँ। ये देखिए, इसमें पंद्रह दिन पहले ये कटिंग लगी थी। इसकी रिज़ल्ट देखिए कितने सुंदर से ये कटिंग चल पड़ी है और जड़ें भी बहुत ही बेहतरीन बनी है। तो पंद्रह दिन का इंतज़ार करना है हमें, पंद्रह दिन के पहले कटिंग को छेड़छाड़ नहीं करना है, बहुत ज़्यादा हिलाना डुलाना नहीं है और कटिंग में नमी बना कर रखना है, पर बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। फंगीसाइड का पानी से स्प्रे ज़रूर करें। नेक्स्ट ये कैलनकोई का आप लोग देख रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में ये अवेलेबल होता है। वेरीगेटेड भी इसकी वैरायटी आती है। कोई सी भी कैलेंचो की कटिंग आप लगाएंगे वो बहुत ही ईजिली लग जाता है। वैसे भी हाइब्रिड कैलेंचो की कटिंग लगाकर हम लोग उसको नेक्स्ट ईयर के लिए सेव कर सकते हैं। तो पंद्रह दिन पहले एक कटिंग लगी थी, उसके रिज़ल्ट आप लोग देखिए कितने अच्छे से इसकी जड़ें बनी हैं। तो पंद्रह से बीस दिनों में बहुत ही अच्छे से कटिंग की ग्रोथ शुरू हो जाती है। तो कैलन कोई भी आप लोग कटिंग लगाकर बहुत सारे आप बना सकते हैं। नेक्स्ट ये अलाइसम का आप देख रहे हैं, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में ये अवेलेबल होता है, पिंक, पर्पल, वाइट। तो जो से भी आपकी कटिंग मिले या आप गार्डन में कहीं से आपको इसकी एक कटिंग मिले या आपके गार्डन में जो भी कलर का अवेलेबल हो, तो ये बहुत ही भीनी भीनी खुशबू देता है और कटिंग से ईजिली लग जाता है। तो चलिए मैं आप सभी को वाइट कलर के एलाइसम की कटिंग लगाना बताती हूँ। इसकी कटिंग में रूटिंग थोड़ी देर से होती है, तो इसमें आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। हालांकि ये बीज से काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाते हैं, लेकिन इस टाइम बीजों से ग्रो ना कर कर आप इसे कटिंग से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो नोड एरिया रखिएगा, एक नोड भी होने से इसकी कटिंग काफ़ी आसानी से लगेगी। बस हमें धीरज से काम लेना है और कटिंग को हिलाना डुलाना नहीं है दोस्त। नेक्स्ट ये आप लोग खूबसूरत पिटूनिया का पौधा देख रहे हैं। पिटूनिया में डिफरेंट डिफरेंट कलर्स और शेड्स अवेलेबल होते हैं। कई पैटर्न के पिटूनिया होते हैं, multi petal, single petal, star variety और बेसिक कलर वाला, बहुत ही खूबसूरत इसमें शेड्स होते हैं। तो ये हर गार्डनर की पसंदीदा फूलों वाला पौधा होता है। तो इसकी आप कटिंग लेंगे तो इससे दो फायदा होगा, एक तो आपके पौधे मल्टीप्लाई हो जाएंगे, दूसरा आपका पौधा बुशी भी हो जाएगा। तो जौन से भी कटिंग बहुत ऊंची ऊंची जा रही हो तो आप उस कटिंग को ले लें। आप चाहे तो कटिंग में से फूल भी हटा सकते हैं और उसकी कलियों को भी हटाकर कटिंग लगाएंगे तो उनमें जड़ें जल्दी से बनेंगी। मैं आप लोगों को इसकी कटिंग लगाना बता रही हूँ। इस तरह से एक नोड एरिया भी आप मिट्टी के नीचे देंगे तो आपकी कटिंग लग जाएगी। बस नोड एरिया का ख्याल ज़रूर रखना है कि कटिंग में नोड होनी चाहिए, जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं वही नोड एरिया होता है दोस्तों। तो जब भी आप कटिंग लेंगे तो तीन चार कटिंग लगाने से एक या दो कटिंग सक्सेस होती है। तो आप लोग बहुत सारे मल्टीपल कटिंग लगाएं और जिससे कि कटिंग बहुत सारा लगे, आपका सक्सेस रेट ज़्यादा मिले। नेक्स्ट ये साल्विया का पौधा देख रहे हैं, इसकी कटिंग भी काफ़ी आसानी से लगती है, काफ़ी खूबसूरत और कलर अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आता है। जब गुच्छों में इसके फूल इस तरह से इसके स्पाइक्स में खिलते हैं एक साथ कई कलर के, तो बड़ा ही ब्यूटीफुल मनभावन लुक लगता है आपके गार्डन का। तो आपके गार्डन में से आप कुछ अपने पौधों की सी कटिंग लेकर लगा लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ये आपको फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि पौधा अगर एक है हमारे पास तो कटिंग लगाकर अनेक पौधा हम लोग रेडी कर सकते हैं। बस बात होता है पेशेंस की। तो देखिए हमें कहाँ से कटिंग लेनी है, इस बात को भी गौर फरमाइए। जहाँ से बहुत सारे ब्रांच निकल रहे हैं तो आपका मदर प्लांट भी ख़राब नहीं लगना चाहिए। तो नीचे से एक कटिंग मिल गई है मुझे, तो देखिए इस तरह से इसकी नीचे की पत्तियों को हमें हटाते चले जाना है, जिससे कि मिट्टी के संपर्क में आने से फंगस क्रिएट ना हो। और कुछ पत्तियों को हटाना है, कुछ पत्तियों को हमें रखना है और डिस्पोजेबल को हमें गीला कर कर और उसको पानी डालने के बाद ही हमें कटिंग लगानी है। चाहे तो एलोवेरा जेल भी आप लगा सकते हैं रूटिंग एजेंट के रूप में। तो इस तरह से हमें रख कटिंग लगाना है। और ये देखिए इसकी रिज़ल्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, कितनी शानदार रिज़ल्ट 20 दिनों के बाद निकल कर आई है। तो आप सभी भी ऐसा कर सकते हैं। January के मंथ में आप लोग इसकी कटिंग लगाइए और मार्च अप्रैल तक इसकी ब्लूमिंग का मज़ा लीजिए। नेक्स्ट इम्पेशन का पौधा आप लोग देख रहे हैं, इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं। ये छाया में चलता है बहुत ही आसानी से और कम पानी में भी चलता है। ये एक सकुलेंट वेराइटी का पौधा होता है। इसकी खूबसूरती इसके फूलों में ही रहती है, क्योंकि इसके फूल बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होते हैं। काफ़ी खूबसूरत, one of the most favourite plant है ये मेरा। तो इम्पेशन के पौधे से एक छोटी सी कटिंग लेंगे जिसमें एक नोड एरिया होगा तो वो बहुत ही आसानी से लगता है। अगर दो नोड है तो बहुत और भी अच्छी बात है। तो इसको इस तरह से नीचे की पत्ती को हटाकर नोड एरिया को क्लियर करना काफ़ी ज़रूरी है। और इस तरह से एक छोटी सी कटिंग लगा दूँगी और इसको फिर मैं दस दिनों से पंद्रह दिनों के बाद ही मैं इसको देखूँगी। पौधे की अगर वो एक्टिव है तो यानी कि वो कटिंग लग गई है। नेक्स्ट ये दोस्तों डाइंथस का पौधा आप लोग देख रहे हैं। डाइंथस का भी बहुत ही खूबसूरत होता है और इसे बचा कर रखने से सालों भर ये हमारे साथ रहता है। बारिश में हमें इसे बारिश की पानी से बचा कर रखनी पड़ती है। तो इसकी कटिंग को हम लोगों को इस तरह से साइडों से नीचे से लेना है, जिससे कि हमारा पौधा भी ख़राब नहीं लगे और कटिंग भी बहुत ही अच्छे से हमें मिल जाए। तो इस तरह से देखिए इनकी पत्तियों को हटाकर नोड एरिया को क्लियर करना काफ़ी ज़रूरी होता है। जहाँ नोड एरिया है वहीं से रूटिंग होगी, तो आप लोग इस टाइम पे कटिंग लगा देंगे तो बहुत ही अच्छे से आपको आने वाले दिनों में इसकी फ्लावरिंग मिलेगी, क्योंकि रूटिंग बहुत ही अच्छे से हो जाती है। पंद्रह से बीस दिनों में आप इसकी रूटिंग को मज़ा ले सकते हैं। और नेक्स्ट ये जो आप लोग देख रहे हैं सन इम्पेशन का पौधा या बालसम का पौधा आप लोग देख रहे हैं, ये बहुत ही आसानी से ये कटिंग से लगती है और रिसेंटली मैंने इसे बाय करी है और इसकी एक कटिंग लूँगी और उस मल्टीप्लाई करूँगी, क्योंकि जब भी आप नर्सरी से कोई पौधा खरीद कर लाते हैं तो उसमें मल्टीप्लाई करने में ही मज़ा है। तो देखिए दो तीन नोट मुझे एक कटिंग में मिल गई है, तो इसको इस तरह से डिस्पोजेबल में दे दिया है। अब बस हमें बीस दिनों का इंतज़ार करना है इसकी रूटिंग के लिए।
नेक्स्ट बेगोनिया बहुत ही खूबसूरत एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है। डिफरेंट डिफरेंट कलर्स इसकी पत्तियों में होती है और इसकी शेड भी होते हैं, फूलों का भी रंग अलग अलग होता है। तो ये भी कटिंग से काफ़ी ईजिली लग जाते हैं। और ये जो सकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है उसकी कटिंग में बस हमें यही ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग हमें इसकी कटिंग को नहीं करनी है। तो चलिए देखते हैं कि इम्पेशन की कटिंग को किस तरह से लेना है। तो हमें इम्पेशन के पौधे में नीचे देखना है, नीचे से अगर कोई ब्रांच फेंक रही है तो वहीं से हम लोग इसकी कटिंग को निकालेंगे तो काफ़ी आसानी से इसमें रूटिंग हो जाती है। और ऊपर की टिप की कटिंग लेने से उसमें देर से रूटिंग होती है। तो इस तरह से देखिए मैं नीचे से निकाल रही हूँ, आपने भी इसी तरह नीचे से पुश करके एक ब्रांच को अलग करना है प्लांट से। तो कभी कभी इसमें जड़ें भी निकल कर आ जाती हैं, अगर जड़ें नहीं भी निकल कर आती हैं तो भी वो पौधा हमारा लग जाता है। तो चलिए देखते हैं, ये निकल गई मेरी कटिंग। और अब मैं इसमें कुछ भी नहीं करूँगी, बस सीधे इसकी जो कटिंग हमने निकाली है उसी कटिंग को मैं एज इट इज़ मिट्टी में इस तरह से दबा दूँगी। बस ऐसे करने से मात्र इसमें रूटिंग हो जाएगी और 15 से 20 दिनों में इसमें बहुत ही एक नया पौधा हेल्दी सा तैयार होकर मिलेगा। इसकी भी अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो इस तरह से आप अलग-अलग डिस्पोजेबल में लगा सकते हैं। नेक्स्ट ये कैलेंडुला का पौधा है। कैलेंडुला भी काफ़ी आसानी से बीजों से भी लग जाती है और कटिंग से भी लग जाती है। काफ़ी खूबसूरती ये आपके गार्डन को देगी, पॉलिनेटर्स को भी अट्रैक्ट करता है। अगर सब्जियों का बागान आप लगाए हैं तो कैलेंडुला को लगाना मत भूलिएगा। तो ये इसे मैं बीजों से ही ग्रो करी हूँ और एक देखिए बहुत ही हेल्दी चल रहा है मेरा पौधा। तो मैं इसे और मल्टीप्लाई करना चाहती हूँ। तो नीचे से मैं देख रही हूँ कि कोई ब्रांच निकल रहा है कि नहीं, फिर ऊपर से देख रही हूँ कि एक के ऊपर एक ये इसमें ब्रांचेस निकलते जाते हैं और वो बूशी होते चला जाता है। तो देखिए इस तरह से आपको कहीं से भी एक अलग से कोई ब्रांच दिखती है तो आप वहीं से लेकर इसमें आप तोड़कर इसकी कटिंग लगा सकते हैं। तो देखिए मैं ढूंढ रही हूँ, आप भी इसी तरह से देखिएगा, एक हेल्दी सा ब्रांच सेलेक्ट करिएगा और देखिए किस तरह से मैं इसे निकाल रही हूँ उस बात को आप गौर फरमाएं। इसी तरह से आपने भी कटिंग को लेनी है। इस तरह से देखिए नीचे से एक ब्रांच को मैं तोड़ रही हूँ और अच्छे से इसे तोड़ना है, बहुत ज़्यादा पौधे पर जोर स्ट्रेस नहीं देना है, आराम आराम से हमें कटिंग को निकालना है। और इस तरह से देखिए एक कटिंग मुझे हेल्दी सी मिल गई है। और देखिए कटिंग के क्राउन पार्ट भी हमें मिला है, इस तरह से एक डंडी मिली है, उसमें पत्तियों को हटाना है ताकि उसकी जो नोड एरिया है वो क्लियर हो जाए, जहाँ पत्तियाँ रहती है वही नोड एरिया होता है। तो इस तरह से पत्तियों को क्लियर करते हुए हमें इसको देखिए इस तरह से मैं क्लियर कर रही हूँ। चार पांच पत्तियों को हमें हटाना है और बस इसको क्राउन पार्ट को नहीं देना है, बस ये वाला एरिया हमें मिट्टी के नीचे देना है। और अच्छे से हमें मिट्टी के नीचे देने के बाद इस तरह से ऐसे प्रेस कर देना है, मिट्टी को दबा देना है। और इस तरह से देखिए ये कटिंग लग गई। इस कटिंग लगाने के बाद हमें 102 दिन छाया में रखनी है। इसकी पत्तियां भी थोड़ी मुरझाएगी पर हमें घबराना नहीं है कि पत्तियां मुरझा गई हैं, धीरज रखना है। और देखिए इस तरह से शानदार रिजल्ट निकल कर आई है। कटिंग में बहुत ही बेहतरीन जड़ें बनी हैं और अब ये फूल देने के लिए तैयार हो जाएगा जब इसे हम लोग अच्छे से कंपोस्ट वाली सॉइल में लगाएंगे।
नेक्स्ट ये जेरेनियम का खूबसूरत सा फूलों वाला पौधा आप लोग देख रहे हैं। जेरेनियम भी बड़े ही आसानी से कटिंग से लग जाती है दोस्तों। अलग अलग रंगों में मल्टी पेटल सिंगल पेटल में उपलब्ध होता है। तो इसकी टिप की हमें कटिंग लेनी है और कम से कम एक नोड मिट्टी के नीचे हमें धसाना है। यहीं से इसमें रूटिंग होती है, तो ये मिट्टी के नीचे ज़रूर जानी चाहिए। तो ध्यान से देखिएगा, आप इसे किसी भी पॉट में, डिस्पोजेबल में, कोई पुराना सा वेस्ट में भी आप लोग लगा सकते हैं। तो इस तरह से आपने इसको मिट्टी के नीचे देना है हल्का सा तिरछा करते हुए, और बस इसमें बहुत ही ध्यान रखना है इसकी मिट्टी में नमी बने रहे, मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए। क्योंकि कटिंग को हमें किस तरह से रखना है, सभी कटिंग को हमें पास-पास एक साथ रखना है ताकि ये आपस में एक दूसरे की ह्यूमिडिटी मेंटेन रहे, इन मॉइस्चर नमी मिलते रहे। इनको भी अकेला रहना पसंद नहीं होता, जिस तरह हमें अपने फैमिली का साथ चाहिए वैसे इनको भी आपस में साथ चाहिए। तो किसी बड़े से पॉट में हमें एक साथ इन कटिंग को रख देना है और इस तरह से इसे हल्के फवारे से, हल्के हाथ से हमें इसमें वाटरिंग करनी है, तब इनमें बहुत ही अच्छे से जल्दी से रूटिंग निकल कर आएगी। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें दोस्तों। अपना वैल्यूएबल कमेंट दे। इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी Gardening.